आज हम पढ़ने लगे हैं कि ChatGPT से आप पूरी पूरी वेबसाइट्स बनवा सकते हैं अगर आपको प्रॉपरली इसको इस्तेमाल करना आता है तो। इसी तरह आप Coding भी करवा सकते हैं इससे किसी भी लैंग्वेज में, जो पाइथन है या PHP है, ASP.NET है, CSS है, JavaScript है, या और भी कोई ओरेकल या जिस तरह की भी लैंग्वेजेस मतलब इंटरनेट के ऊपर मार्केट्स में मौजूद हैं। अच्छा, ये पूरी वीडियो आपको हर किसी को शायद समझ नहीं आएगी क्योंकि ये Coding के लेवल पे मैं गया था इसमें। तो जो प्रोग्रामर्स हैं वो तो बहुत ही अच्छे तरीके से समझ जाते होंगे, जो नए प्रोग्रामर्स हैं या जो अभी तक सीख रहे हैं तो शायद उनको इससे हेल्प मिल जाए कि हाँ, इस सिस्टम को यूज़ करते हुए वो अपनी ज़िंदगी कैसे आसान बना सकते हैं। तो इसको हमें देखना है और इसी चीज़ को आगे से हमें समझना है। इसमें इसको उस लेवल पर भी इस्तेमाल किया जा सकता है कि आप पूरे पूरे वेबसाइटें इससे बनवा सकते हैं, पूरा पूरा Coding सिस्टम आप इससे बना सकते हैं। ज़ाहिर सी बात है वक्त लगेगा एक एक चीज़ को, और ये डिफरेंट पजल्स के अंदर आएंगी चीज़ें आपके पास। ये पूरी की पूरी चीज़ें एक साथ एक वक्त में एक कमांड से नहीं बना सकता, आपको टुकड़े टुकड़े में छोटे छोटे काम इससे करवाने पड़ेंगे। दूसरा, इसको आप पूरी तरह से कंटेंट क्रिएशन करवा सकते हैं, हर किस्म का कंटेंट। जैसे मैं पहले भी बता चुका हूं कि आप ईमेल राइटिंग भी करवाते हैं, फेसबुक या सोशल मीडिया की पोस्ट भी लिखवाते हैं। अगर आप वीडियोस के आइडियाज चाहते हैं वो भी आप इससे मांग सकते हैं कि जी मुझे बताओ आज मैं किस टॉपिक पे वीडियो बनाऊं। तो इस तरह की चीजें भी इसमें होंगी। तो फिलहाल बहरहाल हम कोड के एग्जाम्पल्स देख लेते हैं कि ये कोड Coding लैंग्वेज में ये कैसे लिखता है। अब चूंकि मैंने मेरा Coding से पुराना एक्सपीरियंस है, अब रीसेंट एक्सपीरियंस मेरा नहीं है, तो शायद मैं आपके सामने गलतियां भी करूं तो उसे आपने दिल पे नहीं लेना है। बस यह है कि हम कोशिश करेंगे कि हम इसको चेक करेंगे कि ये हमारे लिए Coding किस लेवल पे कर सकता है। सजेस्ट मी और राइट मी, आप कह सकते हैं कि जी write a code block in CSS to show text, show any text as headline H1 with green color and Arial या Verdana fonts. अब देखें आपके सामने इसने प्रॉपर एक पूरा वो बना के दे दिया जी, colour green, Verdana, sans serif. और चूंकि मैंने साइज नहीं बताया था उसने डायरेक्ट H1 के ऊपर उसे चेंज कर दिया। अच्छा, ये थोड़ी सी एक्सप्लेनेशन भी आपको देगा नीचे। In the above code H1 is a selector that targets all H1 elements, यानी कि इसने सारे H1 एलिमेंट्स के लिए काम करेगा। Write me a WordPress plugin header for a new plugin development. अच्छा, मैंने इसे कहा है कि वर्डप्रेस के प्लगइन का हेडर, यानी कि जो नया प्लगइन शुरू करते हैं जब हम, उसका हेडर कैसे लिखते हैं वो मुझे लिख के बता दो। हालांकि गूगल पे या कोडेक्स पे वर्डप्रेस के बहुत सारी मौजूद हैं एग्जांपल्स, मगर मैंने चूंकि मुझे इससे टेस्ट करना है तो ये मैंने काम कर दिया। अब ये देखें आपको आगे माई न्यू प्लगइन और एग्जांपल और ये सब चीज़ें भी बता रहा है, और आप ये चीज़ें इसको प्री डिफाइन करके पहले से बता सकते थे, ये इसी को नाम को यूज़ करता हूँ, ठीक है। तो ये इसने इस तरह से, अब मैं कहता हूँ my plugin name is let suppose robo copy.
and my name is Huzaifa Ali. अब ये हमें बताएगा कि जी आगे क्या क्या चीज़ें हमें तब्दील करनी है, लेकिन फ़िलहाल मैं उसको स्टॉप करके आगे बढ़ा देता हूँ कि अच्छा जी ये इसको दोबारा से लिख के मुझे बताए। अब ये खुद ही समझ जाता है आगे से बात, great here is an updated plugin header with your plugin name and name. तो अब हमने बता दिया, देखिए यहाँ पे प्लगइन नेम में रोबो कॉपी उसने लिख के भेज दिया मुझे, ये इसने यूआरएल भी बना दिया उसका टेम्परेरी वैसे डमी दिखाने के लिए, और ऑथर के अंदर मेरा नाम भी डाल दिया। तो ये इसका फायदा हो रहा है हमें कि कोड्स भी हमें लिख के दे रहा है, ऊपर से यहाँ पे कॉपी कोड का बटन भी आता है। अब आप इसे एग्जाम्पल के तौर पे ये कह सकते हैं कि write a code to change the first name and last name field labels on WooCommerce checkout page. ये एग्जांपल मैंने कहीं और देखी थी पहले से, तो ये बड़ी अच्छी मुझे एग्जांपल लगी इजी बनाने के लिए। तो आपको ये बता रहा है आपके जी देखें functions dot P H P की फाइल पे में जाएं या फिर नई कस्टम प्लगइन की कोई फाइल बनाएं इसके चेकआउट के पेज को मॉडिफाई करने के लिए। अब इसको ये पता है कि वूकॉमर्स में चेकआउट के पेज की फील्ड के नाम क्या हैं, लास्ट नेम और फर्स्ट नेम, और ये लेबल है, और इसको आपने, इसने आपको न्यू फर्स्ट नेम और लास्ट नेम भी बता दिया। आप चाहो तो ये चीज़ प्री डिफाइन कर दो इसको पहले से अपने प्रॉम्प्ट के अंदर, तो ये इसको अपडेट कर देगा। अगर ये कोड, ये फंक्शन इसी तरह पूरा का पूरा कोड ब्लॉक आप उठा के function dot P H P में या कहीं पर भी लगा दें इस कस्टम फाइल के अंदर जो इंजेक्ट हो रही है उस फंक्शंस के अंदर, तो ये काम करना आपका सही से शुरू कर दे। तो मैं आपको सिर्फ इसकी पावर दिखाना चाहता हूँ कि जी आ, कैसे आप इससे चीज़ें बना सकते हैं। आप इसे कहते हैं write an HTML code block showing a large header on the website, on my website of education website कह देता हूं मैं इसे। तो आप कुछ भी करवाएं, आप पूरी पूरी इसके लिए डिस्क्रिप्शन लिखें प्रोजेक्ट की अपने कि जी मेरा एक प्रोजेक्ट है और मुझे इस प्रोजेक्ट के लिए ये ये काम कराने हैं, और उस प्रोजेक्ट के कामों को हम फिर तोड़ेंगे, थोड़ा सा टुकड़ों में डालेंगे और इससे फाइल बेस भी बनवा सकते हैं। ये फाइल बाकायदा किस तरह पूरी पूरी फाइल लिख देगा कि आप सिंपली उस टेक्स्ट को, कोड को कॉपी करें और दूसरी फाइल के अंदर अपनी आ, मतलब प्रॉपर उसकी फाइलें बना के उसे सेव कर। अब एग्जांपल यहाँ पे देखेंगे इसने HTML का हेडर बनाना शुरू कर दिया, हेडर का इसने टैग डाला, फिर एच वन का टैग डाल दिया, मतलब प्रॉपर HTML लिखना, लिखना इसने शुरू कर दी। अच्छा, मैंने लार्ज हेडर कहा था, मैंने लार्ज इमेज नहीं कहा था। अगर मैं इमेज लिखता तो फिर इसने I M G का टैग डाल के उसको भी चला देना था। तो ये चीज़ें हैं। अच्छा, write me a WordPress plugin showing a blue button on blog on all the blog posts on the button text should say hello, how are you doing today.
ये बटन का टेक्स्ट है, once the button is clicked it should take the user to home page. मतलब मैं अभी कॉम्प्लेक्स फंक्शनैलिटी में नहीं जाना चाहता, मैं सिंपल सिंपल से काम करवा के आपको दिखा रहा हूँ ताकि ये ऐसा कुछ करे कि जी एक प्लगइन ऐसा लिखो जो सारे ब्लॉग पोस्ट के ऊपर आना शुरू हो जाए, एक बटन ब्लू कलर का, और उस ब्लू बटन को जब क्लिक करे तो यूजर होम पेज पे चला जाए। अब आप ये थोड़ा सा इसके लिए मैंने ज्यादा काम दिया है, तो ऐड ब्लू बटन का उससे फंक्शन लिखा, इस सिंगल, तो जी सिंगल पोस्ट, यानी कि इसको पता है कि पोस्ट के लिए उसको जो चेक कराने का जो फंक्शन है वो इस सिंगल है, तो ये उस तरह से उसको लिखेगा। उसने उसे डब्ल्यू पी फुटर में डाला, अगर इस सिंगल है तो ये एच रेफ के साथ इसने ये होम यू आर एल के साथ ये बटन इसके अंदर डाल दिया है और उसका टेक्स्ट भी इसने डाल दिया, ठीक है जी। और ये फंक्शन यहाँ पे ऐड कर देता है। फिर ये कहता है in the above code using this explanation, इसे पूरी बार आप पढ़ लें, इसको दे दिए। फिर उसने कहा you can create a style dot C S S, उसके लिए उसे ब्लू बटन का स्टाइल शीट भी आपको बना के दे दी। तो ये स्टाइल शीट बनाएं या एग्जिस्टिंग थीम की या प्लगइन की जो स्टाइल शीट है उसके अंदर इस कोड को डाल दें और, अ, ये चीज़ें डालें तो अल्लाह खैर सलाह।